दोस्तों, सरकार द्वारा दी जाती है Senior Citizen को बहुत सारी अन्य सुविधाएँ, जैसे कि मेडिकल हेल्थ केयर फैसिलिटी, उसके अलावा हवाई यात्रा, रेल यात्रा और भी बहुत सारी ऐसी अन्य सुविधाएँ सरकार द्वारा दी जाती है। यहाँ पर डेथ रेट को देखते हुए सरकार ने यहाँ पर Senior Citizens के लिए मेडिकल फैसिलिटी और हेल्थ फैसिलिटी में यहाँ पर बढ़ोतरी करी है। उसी के साथ साथ जो Senior Citizen है उनके लिए भी यहाँ पर बहुत सारे पर्क्स और अदर फैसिलिटी यहाँ पर दी गई है। तो यहाँ पर सरकार ने एक फैसिलिटी यहाँ पर जारी करी गई है, Senior Citizen Card. इस फैसिलिटी के थ्रू यहाँ पर वो सभी सुविधाएँ यहाँ पर ले सकते हैं, सभी बेनिफिट्स यहाँ पर ले सकते हैं। तो आज, आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं ऐसे आठ बेनिफिट जो यहाँ पर आप Senior Citizen Card अगर आप अप्लाई कर लेते हैं, Senior Citizen Card अगर आपके पास होता है तो ये आठ सुविधाएँ सरकार द्वारा जो दी गई है वो यहाँ पर Senior Citizen को मिलने वाली है। 2022-23 में ये सुविधाएँ आपके लिए उपलब्ध रहेगी। तो आइए जानते हैं क्या है Senior Citizen Card, कैसे यहाँ पर आप इसको अप्लाई करेंगे और क्या-क्या यहाँ पर आपको आठ बेनिफिट जो है वो मिलने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने आज के वीडियो को। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं अपने आज के वीडियो को, जान लेते हैं और कौन सी कौन सी ऐसी आठ सुविधाएँ जो Senior Citizen Card पे आपको मिलने वाली है। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को और बात कर लेते हैं Senior Citizen Card के बारे में, यानी Senior Citizen सर्टिफिकेट के बारे में भी हम कह सकते हैं कि यहां पर अगर आपके पास ये कार्ड है, यानी ये कार्ड आपका पहचान पत्र है, यानी इस कार्ड के थ्रू यहां पर आप जो है Senior Citizen माने जाएंगे एंड आपको सरकार द्वारा दी गई सभी फैसिलिटी का यहां पर फायदा मिलेगा। आइए सबसे पहले देख लेते हैं कि पहला बेनिफिट यहां पर आपको क्या मिलने वाला है। तो ध्यान रखिएगा, यहां पर बैंकिंग सर्विस में आपको बहुत ही बड़ा फायदा मिलने वाला है। अगर आप Senior Citizen Card बनवा लेते हैं और यहां पर बैंकिंग फैसिलिटी लेते हैं तो बहुत सारी इंडियन बैंक है जो यहां पर Senior Citizen को बहुत सारी फैसिलिटी देती है, जैसे कि हायर इंटरेस्ट रेट देती है। उसके अलावा बहुत सारी अन्य फैसिलिटी यहां पर प्रायोरिटाइज में यहां पर दी जाती है सभी Senior Citizen को। यहां पर अगर आप एफडी के मुकाबले नॉर्मल सिटीजन को देखा जाए जिनकी एज साठ से कम है, यहां पर पॉइंट फाइव परसेंट आपको ज्यादा इंटरेस्ट रेट दिया जाता है। उसी के साथ साथ यहां पर आपका पचास हजार से ज्यादा का टीडी, अ, अगर इंटरेस्ट हो तभी यहां पर आपका टीडीएस डिडक्ट किया जाता है, यानी पचास हजार से कम हो तो आपका कोई भी टीडीएस नहीं डिडक्ट किया जाता। उसके अलावा और भी बहुत सारी सर्विसेज है जो यहां पर Senior Citizen के लिए दी गई। इसके अलावा और भी बहुत सारी ऐसी बैंकिंग सर्विसेज है जो Senior Citizen के लिए यहां पर दी गई है। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं अपने सेकंड पॉइंट पे जो बात करता है इनकम टैक्स में बेनिफिट देना। तो यहां पर अगर आपके पास Senior Citizen Card है तो यहां पर आपको इनकम टैक्स में अच्छा खासा बेनिफिट दिया जाता है, स्लैब रेट में यहां पर बेनिफिट दिया जाता है। अगर आपकी एज 60 से ज्यादा है तो यहाँ पर आपको Senior Citizen की कैटेगरी में माना जाएगा और 80 से ज्यादा है तो सुपर Senior Citizen की कैटेगरी में आपको माना जाएगा। ध्यान रखिएगा यहाँ पर अगर आपकी 60 से ज्यादा है तो यहाँ पर आपकी जो टैक्स लायबिलिटी लिमिट है वो 3 लाख से स्टार्ट होती है, यानी 3 लाख तक आपको कोई भी टैक्स नहीं देना सरकार को। उसी के साथ साथ अगर आप सुपर Senior Citizen यानी 80 से ज्यादा की अगर एज है तो यहाँ पर आपको 5 लाख तक कोई भी टैक्स नहीं देना, यानी 5 लाख की इनकम पर आपको 1 रुपए का भी टैक्स नहीं बनेगा। आइए देख लेते हैं आपकी क्या स्लैब रेट यहाँ पर होने वाली है। तो 3 से लेकर 5 लाख तक अगर आपकी स्लैब है तो आपको 25% का यहाँ पर टैक्स रेट लगने वाला है। 5 लाख से 10 लाख है तो 20% का टैक्स रेट लगेगा, 5 लाख से ज्यादा है तो 30% का टैक्स लगेगा। अगर आपकी एज 80 से ज्यादा है तो 5 लाख से अगर आपकी स्लैब रेट स्टार्ट होती है तो 5 से 10 लाख का आप पर 20% लगने वाला है और 10 लाख से ऊपर है तो 30% यहां पर आपको लगने वाला है। उसी के साथ साथ यहां पर आपको सेक्शन 80D का यहां पर बेनिफिट मिलता है मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम का। तो ध्यान रखिएगा यहां पर आपको 50,000 तक यहां पर आपको छूट मिलती है अगर आप Senior Citizen है, अगर आप मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम करवाते हैं। बट अगर आप सिर्फ मेडिकल ट्रीटमेंट करवाते हैं, मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम नहीं भी करवाते तो भी यहां पर आपको 50,000 तक का बेनिफिट दिया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा इनकम टैक्स में ऐसे बहुत सारे बेनिफिट जो है वो यहां पर दिए गए हैं अगर आप Senior Citizen Card या फिर अगर आप Senior Citizen होते हैं तो। अब आ जाते हैं अपने तीसरे बेनिफिट पर जो यहां पर दिया गया है प्रायोरिटी इन कोर्ट हियरिंग। अगर आप Senior Citizen है या आपके पास Senior Citizen Card है तो यहां पर आपको कोर्ट हियरिंग में प्रायोरिटाइज किया जाएगा। अगर आप कोई भी केस दाखिल करते हैं तो यहां पर आपको फर्स्ट ऑन फर्स्ट बेसिस पर यहां पर केस को देखा जाएगा, स्पीडी प्रोसेस यहां पर आपका किया जाएगा, प्रायोरिटी बेसिस पर यहां पर आपको केस को जो है वो रन किया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा यहां पर Senior Citizen Card होने का एक और बेनिफिट यहां पर दिया गया है सरकार द्वारा कि आपको कोर्ट हियरिंग में ज्यादा यहां पर जो है समय नहीं लगेगा, आपका जो कोर्ट हियरिंग का जो केसेस है वो यहां पर प्रायोरिटी में यहां पर रखा जाएगा और यहां पर स्पीड जो है वो यहां पर रखी जाएगी। अब आ जाते हैं अपने चौथे पॉइंट पर जो बात करता है यहां पर रेलवे में सुविधा दी जाती है सभी Senior Citizen को। अगर आप Senior Citizen है, आपके पास Senior Citizen Card है तो यहां पर अगर आप ट्रैवल करते हैं रेलवे के द्वारा तो यहां पर आपको छूट दी जाती है यहां पर भाड़े में। तो यहां पर आप ध्यान रखिएगा कि यहां पर अगर आप मैन है तो यहां पर आपकी जो है एज 60 साल से ज्यादा है तो यहाँ पर 40% तक का आपको छूट दी जाती है। अगर आप फीमेल हैं तो उस केस में फोर्टी, अ, 50% तक की यहाँ पर आपको छूट दी जाती है, आपकी एज 58 से ज्यादा है। बट ये छूट जो है वो कोविड तक अप्लीकेबल थी, उसके बाद यहाँ पर सरकार ने उस छूट को बंद कर दिया था। अब यहाँ पर सुनने में आ रहा है कि सोर्सेज से पता चल रहा है कि रेलवे फिर से इस छूट के बारे में विचार कर रही है। अगर आप Senior Citizen है तो यहाँ पर आपको स्लीपर क्लास और जनरल क्लास के लिए यहाँ पर जो सुविधा फिर से देने वाली है, टिकट में यहाँ पर आपके लिए छूट देने वाली है। जो यहाँ पर एज लिमिट यहाँ पर बढ़ाने की बात चल रही है कि यहाँ पर जो एज लिमिट 60 है उसको बढ़ाकर अब 70 कर दिया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा आने वाले समय में यहाँ पर जो सुविधा है फिर से मिल सकती है। बट यहाँ पर ये जो सुविधा है, फ़िलहाल अभी स्टॉप कर दी गई है, बट ये आगे फ्यूचर में होने वाली है वापस स्टार्ट, लेकिन यहाँ पर सत्तर की एज से यहाँ पर जो लिमिट है, वो यहाँ पर स्टार्ट होने वाली है। तो अगर आप Senior Citizen, आपके पास Senior Citizen Card है तो ये रेलवे की सुविधा भी आप ले सकते हैं, जहाँ पर आपको सेपरेट बुकिंग काउंटर दिया जाता है। उसी के साथ साथ अगर आप बुज़ुर्ग है तो यहाँ पर आपको लोअर यहाँ पर बर्थ दी जाती है रेलवे द्वारा, सिस्टम द्वारा यहाँ पर खुद ही आपको जो एलोकेट कर दी जाती है। तो ये भी सुविधा यहाँ पर एक जो है आपको दी जाती है। आ जाते हैं अब अपनी नेक्स्ट सुविधा पे। अब आ जाते हैं अपने अगले पॉइंट पे, यानी फिफ्थ पॉइंट पे। यहाँ पर आपको बेनिफिट मिलता है टेलीफोन बिल्स में। तो यहाँ पर आपके पास Senior Citizen Card है तो यहाँ पर सरकार द्वारा अगर आप लैंडलाइन लगवाते हैं बीएसएनएल के अंदर, तो यहाँ पर आपको बिल में यहाँ पर जो छूट मिलती है। उसी के साथ साथ आपका कोई भी रजिस्ट्रेशन चार्जेस यहाँ पर नहीं लगता, इंस्टॉलेशन चार्जेस यहाँ पर नहीं लगता, आपको प्रायोरिटी यहाँ पर दी जाती है। एमटीएनएल की देखी जाए तो यहाँ पर अच्छा खासा आपको डिस्काउंट मिलता है अगर आप रजिस्ट्रेशन करवाते हैं। बिलिंग्स के अंदर यहाँ पर आपको लोअर बिलिंग्स होती है अगर आप टेलीफोन लैंडलाइन लगवाते हैं, तो ये एक सुविधा यहाँ पर दी गई है। टेलीफोन बिल्स हो गए, टेलीफोन लैंडलाइन अगर आप लगाते हैं, रजिस्ट्रेशन करवाते हैं, तो ये प्रायोरिटी आपको दी जाती है। तो ये एक और बेनिफिट यहाँ पर आपको मिलने वाला है। अब आ जाते हैं अपने छठे बेनिफिट पे जो यहाँ पर दिया गया है, लोअर एयर फेयर। अगर आप यहाँ पर ट्रैवल करते हैं, यहाँ पर एयर से ट्रैवल करते हैं, फ्लाइट से ट्रैवल करते हैं, डोमेस्टिक फ्लाइट से ट्रैवल करते हैं, तो यहाँ पर आपको टिकट में जो है यहाँ पर डिस्काउंट दिया जाएगा। ध्यान रखिएगा, यहाँ पर अगर आप इकोनॉमिक क्लास में ट्रैवल करते हैं या फिर आपकी एज जो है साठ से ज्यादा है, तो यहाँ पर आपको फिफ्टी परसेंट तक का यहाँ पर डिस्काउंट दिया जाता है। अगर आप सरकारी हवाई जहाज की सुविधा लेते हैं तो उस केस में यहाँ पर विद इन इंडिया के अंदर अगर आप घूमते हैं हवाई से, तो यहाँ पर आपको पचास टका तक यहाँ पर जो है डिस्काउंट दिया जाता है। तो यहाँ पर अगर आपके पास Senior Citizen Card है तो ये बेनिफिट भी यहाँ पर आपको मिलने वाला है। एक और बेनिफिट यहाँ पर दिया गया है, एयर ट्रैवल करते हैं तो यहाँ पर अच्छा खासा यहाँ पर आपको जो है पचास परसेंट तक यहाँ पर आपको डिस्काउंट दिया जाता है। अब आ जाते हैं अपने सेवंथ पॉइंट पर जो बात करता है, यहाँ पर सोशल वेलफेयर बेनिफिट दिया जाता है। अगर आप Senior Citizen है, आपके पास Senior Citizen Card यहाँ पर है, तो यहाँ पर आपको गवर्नमेंट द्वारा सुविधाएं मिल जाती है सभी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में। उसी के साथ साथ प्रायोरिटी यहाँ पर आपको दी जाती है क्लिनिकल एग्जामिनेशन के लिए। एंड सरकार द्वारा यहाँ पर हेल्थ इंश्योरेंस आपके लिए जाता है, एक लाख तक का हॉस्पिटलाइजेशन और दो लाख का इनकेस क्रिटिकल इंश्योरेंस यहाँ पर किया जाता है। उसके साथ साथ एलआईसी की तरफ से भी यहाँ पर हायर रिटर्न प्रीमियम यहाँ पर दिया जाता है। अगर आप पैसा इन्वेस्ट करते हैं, Senior Citizen है, अगर आप इंश्योरेंस लेते हैं वरिष्ठ बीमा योजना के अंदर, तो यहाँ पर अच्छा खासा आपको रिटर्न दिया जाता है। उसके अलावा सरकार भी यहाँ पर बहुत सारी योजना है जो यहाँ पर जो है Senior Citizen के लिए लाती रहती है हर साल। तो ध्यान रखिएगा, यहाँ पर सोशल वेलफेयर बेनिफिट भी यहाँ पर दिया जाता है Senior Citizen Card होल्डर के लिए। अब आ जाते हैं अपने एट बेनिफिट पे जो बात करता है यहाँ पर इजियर पासपोर्ट प्रोसेस। तो यहाँ पर अगर आप Senior Citizen अप्लाई करते हैं पासपोर्ट के लिए, तो यहाँ पर आपके लिए प्रोसेस होने वाला है इजियर, बिकॉज यहाँ पर सरकार आपको सुविधा देती है। यहाँ पर आपकी जो पुलिस क्लियरेंस है वो यहाँ पर जो है एग्जम्पशन यहाँ पर दिया गया है। आप यहाँ पर आसानी से अपना पासपोर्ट बनवा सकते हैं। आप अपने चिल्ड्रन का यहाँ पर पासपोर्ट की कॉपी विद एप्लीकेशन के साथ जाकर आप अपना पासपोर्ट बनवा सकते हैं। सुविधा यहाँ पर आपको दी जाएगी, कोई भी पुलिस इंक्वायरी यहाँ पर आपके लिए नहीं की जाएगी। Senior Citizen को यह एग्जम्पशन यहाँ पर दिया गया है।
आ जाते हैं, अब बात कर लेते हैं कैसे आप Senior Citizen Card जो है वो अप्लाई करेंगे। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं यहाँ पर Senior Citizen Card कैसे यहाँ पर आपको अप्लाई करना है। तो ध्यान रखिएगा, Senior Citizen Card के लिए यहाँ पर आपकी स्टेट गवर्नमेंट की जिस स्टेट से आप बिलोंग है उस स्टेट गवर्नमेंट की वेबसाइट पर जाकर आप Senior Citizen Card यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, जिसके लिए आपके पास एक एप्लीकेशन फॉर्म आएगा जिसके अंदर आपको अपना नाम, date of birth, address, proof सभी यहाँ पर चीजें अटैच करनी पड़ेगी। प्रूफ में देखा जाए तो age proof, identity proof, address proof और यहाँ पर डॉक्टर सर्टिफिकेट, उसी के साथ साथ यहाँ पर तीन पासपोर्ट साइज रिसेंट फोटो और जो एप्लीकेशन फीस है वो यहाँ पर मिनिमम आपको देनी होगी। उसके बाद यहाँ पर सभी डॉक्यूमेंट आप ऑनलाइन यहाँ पर सबमिट करवा सकते हैं एंड Senior Citizen Card के आपको यहाँ पर बन के रेडी हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, Senior Citizen Card अगर जिस स्टेट से आप बिलोंग है उस स्टेट की वेबसाइट पर जाकर आप बना सकते हैं। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, ज्यादा डिटेल यहां पर आपको नहीं देनी। अपना नाम, पता, एड्रेस, अपना एज प्रूफ, अपनी ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, उसी के साथ साथ अपने रिलेटिव की यहां पर थोड़ी सी डिटेल यहां पर आपको देनी पड़ेगी एंड डॉक्यूमेंट यहां पर आपको सबमिट करने पड़ेंगे। यहां पर जो फीस है वो यहां पर आपको पेड करनी पड़ेगी अगर यहां पर अप्लीकेबल है तो, अदरवाइज यहां पर आपका जो Senior Citizen Card है सीधे सीधे आपके घर पे आ जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, यहां पर Senior Citizen Card अगर आप बनवाते हैं तो यहां पर ये आठ बेनिफिट आपको मिलते हैं। इनके अलावा भी और भी बहुत सारे बेनिफिट है जो Senior Citizen को यहां पर दिए गए हैं सरकार द्वारा। तो आज का वीडियो यहीं खत्म करते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करेगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करेगा। धन्यवाद।